हेलो जय हिंद दोस्तों, Hp General Knowledge 53 के इस video लेक्चर में आपका पुनः स्वागत है, अभिनंदन है। Panchayat auditor का प्रश्न पत्र हम डिस्कस कर रहे हैं। अगर आपने पहली दो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप कमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक से आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। तो देर न करते हुए चलते हैं वीडियोस की तरफ। इसमें जो पहला प्रश्न है उसमें पूछा गया है, तारों के प्रकाश में टिमटिमाहट वाले प्रभाव का क्या कारण है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, तारों की अस्थिर आभासी स्थिति तारों की वास्तविक स्थिति से थोड़ी भिन्न होती है, इसलिए जो तारे के प्रकाश हैं हमें वो टिमटिहा टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि तारों का प्रकाश जो होता है पृथ्वी के वायुमंडल में जब पहुंचता है तो वो निरंतर रिफ्लेक्ट होता रहता है ड्यू टू अलग अलग रिफ्रैक्शन इंडेक्स की वजह से। तो जब वो प्रकाश हमारी आंखों तक पहुंचता है तो प्रकाश की मात्रा जो विचलित होती रहती है वो हमें दिखाई देती है और तारे जो हैं हमें टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं, इसलिए इसका उत्तर ए सही है। अगला प्रश्न है, उसमें पूछा गया है, जंतु पर हो रही सभी उद्दीपन प्रक्रियाएं संवेदी तंत्रिका छोर द्वारा महसूस की जाती हैं, उसे क्या कहते हैं। तो जंतु पर हो रही जो सभी उद्दीपन क्रियाएं तंत्रिका छोर द्वारा महसूस की जाती हैं उसे कहा जाता है ग्राहक कहा जाता है। ग्राहक यानी कि उसे रिसेप्टर कहा जाता है। रिसेप्टर द्वारा ये महसूस की जाती हैं, जैसे स्पर्श, चुभन इत्यादि जो है वो इसके द्वारा महसूस की जाती हैं और ये जो है मस्तिष्क को फिर संदेश आगे भेजता है। अगला प्रश्न है, उसमें पूछा गया है, वह सरीसृप जो जल और थल दोनों पर जीवित रह सकता है क्या कहलाता है। तो जो सरीसृप यानी कि रेप्टाइल जो जल और थल दोनों पर जीवित रह सकता है वो है कछुआ। ऑप्शन बी सही जवाब है। सरीसृप प्राणी जगत यानी कि लिविंग लिविंग ऑर्गेनिज्म का एक ऐसा समूह है जो सरक कर चलता है और, और उनके शरीर पर बाल ना होकर शल्क होते हैं। और एक हरा कछुआ है उसे किलोनिया माइकस कहा जाता है, उसे खाया भी जाता है। अगला प्रश्न है, उसमें पूछा गया है, सांप अपने शरीर के व्यास से अधिक बड़े प्राणी को निगल जाता है क्योंकि, तो ये कैसे निगल जाता है, क्योंकि उसका जो निचला जा होता है, जबड़ा होता है, वो क्वाड्रेट्स नामक दो जा की हड्डियों से बना हो, होता है और ढीले रूप से खो, खोपड़ी के साथ ये जुड़ा होता है। उसे अपने शरीर के व्यास से कई गुना अधिक मुंह खोलने का अनुमत करता है, मतलब वो अपना मुंह ज़्यादा खोल सकता है। दूसरा ऑप्शन है, उसका निचला जा जो होता है वो आंतरिक मध्य बिंदु तक विस्तारित हो सकता है, तो ये भी सही है। और उसकी तालु की जो हड्डियाँ होती हैं वो मूवेबल होती हैं, तो ये भी सही है। अतः ऑप्शन डी जो है वो सही है, उपरोक्त सभी जो हैं वो सही हैं, इसलिए सांप जो है अपने से बड़े जानवर को, प्राणी को निगल जाता है। अगला प्रश्न है, उसमें पूछा गया है उसमें पूछा गया है निम्न में से कौन सा सर्प विषैला नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है option A garter snake. Garter snake जो है वो विषैला नहीं होता है और ये जो है वो नॉर्थ अमेरिका में पाया जाता है, इसे गार्डन स्नेक भी कहा जाता है।
आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगले प्रश्न में पूछा गया पूछा गया है, कुछ पक्षियों में मजबूत हुक जैसी चोंच होती है, तो ये किस लिए होती है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि ये मांस को फाड़ने के लिए होती है। जैसे कि बाल, बाज, चील, उल्लू इत्यादि जो होते हैं उसकी जो मजबूत हुक जैसी चोंच होती है। अगला प्रश्न है, उसमें पूछा गया है वह पक्षी कौन है जो अपने अंडों को सेता नहीं है, यानी कि इनको इंक्यूबेट नहीं करता है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी कोयल। कोयल जो है वो अपने अंडों को जो है वो इंक्यूबेट नहीं करती है। ये जो होती है कि अपने अंडों अंडों को उठाकर दूसरों के घोंसले में रख देती है और वो पक्षी इनके अंडों को जो है वो इंक्यूबेट करती हैं। वहीं अगर सच में जो एक ऐसा पक्षी है जो ना तो दूसरों के घोंसले में रखता है और ना तो खुद सेता है, उसका नाम है मेगापोड्स। मेगापोड एक ऐसा पक्षी है जो अपने बच्चों को इंक्यूबेट खुद नहीं करता है, बल्कि वो उनको ज़मीन में दफना देता है, उसके बाद वो खुद इंक्यूबेट होते हैं। तो अगला प्रश्न है, उसमें पूछा गया है निम्न में से कौन सा फॉसिल रेप्टाइल है, प्राचीन रेप्टाइल है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी डायनासोर। डायनासोर जो है वो प्राचीन रेप्टाइल है। और अगर बात करें सबसे बड़े बड़े रेप्टाइल की तो जियांट टॉर्टोइज यानी कि बड़ा कछुआ जो है वो एक सबसे पुराना रेप्टाइल है। इन टर्म ऑफ लेंथ जो है वो क्रोकोडाइल जो है सबसे बड़ा रेप्टाइल है। अगला प्रश्न है, उसमें पूछा गया है जमीन में रहने वाला सबसे बड़ा जीवित प्राणी कौन है? तो जमीन में रहने वाला जो सबसे बड़ा जीवित प्राणी है वो है हाथी। ऑप्शन सी सही जवाब है। और बात करें हाथी की तो अफ्रीकन बुश एलिफेंट जो है वो सबसे बड़ा जीवित प्राणी है। और इसका जो पैदाइश भार है यानी कि जब ये पैदा होता है तो इसका वजन जो होता है वो होता है, इसके बच्चे का वजन जो होता है वो होता है हंड्रेड किलोग्राम इसका वजन होता है। और अगर बात करें पक्षियों की तो पक्षियों में सबसे बड़ा जीवित पक्षी जो होता है वो होता है ऑस्ट्रिच होता है। और इसकी जो मेल है उसकी हाइट जो होती है लगभग 9.2 फीट तक हो सकती है और ये लगभग एक सौ छप्पन केजी तक भारी हो सकता है। अगले प्रश्न में पूछा गया है महाद्वीपीय विस्थापना का सिद्धांत थ्योरी किसने प्रतिपादित किया था, यानी कि थ्योरी ऑफ कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट किसने प्रतिस्थापित किया था? तो ये किया था वेगेनार ने। वेगेनार ने ये थ्योरी दी थी। ऑप्शन बी सही जवाब है। और इन्होंने कहा था, इस थ्योरी के अनुसार जो कहा था अल्फ्रेड वेगेनार ने, ये जब कब दी थी, 1912 में दी थी। उन्होंने कहा था कि सात महाद्वीप जो हैं पृथ्वी पर वो अपनी जगह जो है वो बदलते रहते हैं, ये किसी ना किसी दिशा में ये बह रहे हैं, ये इनकी थ्योरी थी।
हमारा जो अगला प्रश्न है वो है energy is not carried by, ऊर्जा वाहित नहीं की जा सकती। तो ये किसके द्वारा नहीं की जा सकती? तो स्टेशनरी वेव के द्वारा ये नहीं वाहित नहीं की जा सकती, इस स्टेशनरी वेव के द्वारा इसको नहीं ले जाया जा सकता, क्योंकि जो स्ट्रेंथ स्टेशनरी वेव है उनकी जो पोजीशन है वो चेंज नहीं होती, इसलिए ये जो है वो एनर्जी को लेकर नहीं जा सकती। अगला प्रश्न है उसमें पूछा गया है प्रकाश के ध्रुवीकरण का लक्षण दर्शाता है कि, प्रकाश के ध्रुवीकरण का लक्षण ये दर्शाता है कि लाइट जो है वो ट्रांसवर्स वेव है, मतलब कि लाइट की जो की जो जिस दिशा में जाती है उस दिशा में ये वाइब्रेट होते हुए अपने पथ पर ये आगे बढ़ती है।